हे गाइस, यार एक इक्वेशन आपके सामने देखो मैंने लिखी है, है ना। हमें x find out करना है। ट्रिकी प्रॉब्लम है, लेकिन इसका जो आंसर है वो एक डिवाइन नंबर आने वाला है। मैं तो कहूंगा कि वीडियो पॉज करके पहले एक बार खुद इस इक्वेशन को सॉल्व करने की कोशिश करें और उसके बाद फिर सॉल्यूशन को देखिए। हमारे पास देखिए एक लेफ्ट हैंड साइड है, एक राइट हैंड साइड है, है ना। लेफ्ट हैंड साइड में x minus one by x की पावर वन बाई टू लिखा हुआ है। मैंने क्या किया, ये जो x minus one by x की पावर वन बाई टू है, मैं इसको a ले लेता हूं, ठीक है। इसको मैंने a ले लिया है और ये वाली जो क्वांटिटी है वन माइनस वन बाई एक्स की पावर वन बाई टू, इसको यार मैं b ले रहा हूं, ठीक है ना। इन दोनों क्वांटिटीज को मैंने a and b मान लिया है। अगर मैं इसको a मान लेता हूं, इसको b मान लेता हूं, तो a plus B की वैल्यू आप देख सकते हैं x हो गई, ठीक है। यहां से आप देख सकते हैं कि a plus B मेरा कितना हो गया, x हो गया, ठीक है। आप यहां पे ये देखिए कि अगर ये क्वांटिटी a है तो मुझे बताइए a square क्या होगा। अगर मैं a square के बारे में सोचूं तो इसका स्क्वायर करते ही मुझे मिल जाएगा x minus one by x, ठीक है। सिमिलर तरीके से अगर मैं b का स्क्वायर करूं, b का स्क्वायर करूं तो b square मेरे को हो जाएगा one minus one minus one by x, ठीक है। A square अपने पास है, b square अपने पास है, इन दोनों को देखिए और मुझे बताइए कि a square minus B square किसके बराबर है। आप बोलेंगे a square minus B square, minus करेंगे तो देखो माइनस वन हो गया है ना, तो माइनस वन और ये प्लस होकर के ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और a square minus B square my dear friends मुझको x minus one मिल गया है। अगर a square minus B square x minus one है तो a square minus B square को मैंने लिख दिया a minus b into a plus b, ठीक है। A minus b into a plus b मेरा x minus one हो गया, ठीक है। A plus B की वैल्यू x है, a plus B की वैल्यू x है, तो ये जो a plus B है, अगर इस a plus B की जगह पे मैं x रख दे रहा हूं तो मुझको a minus B मिल गया, that is x minus one divide by x, ठीक है ना। A minus B कितना मिल गया, x minus one divide by x। x minus one divide by x को लिख सकते हैं अपन, x by x one हो गया माइनस वन बाई एक्स, ठीक है। तो a minus B, देखिए a minus B मुझको मिल जाएगा, a minus B मुझको मिल जाएगा one minus one by x, कितना मिल जाएगा one minus one by x, right, कितना मिल जाएगा one minus one by x, ठीक है। तो मेरे को a plus B मिल चुका है x, a minus B मेरे पास है one minus one by x. अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देता हूं तो यहां पे देखिए plus b minus b cancel out होकर के लेफ्ट साइड में टू ए बन गया, राइट साइड जो मेरी है वो हो गई x plus one minus one by x, ठीक है ना, x plus one minus one by x, ठीक है। अब देखो इसको फर्दर सोल्व करते हैं, है ना। यहाँ पे देखिए टू ए, टू ए मेरे पास है x minus one by x, x minus one by x plus one, right, x minus one by x plus one, ठीक है। टू ए की वैल्यू मेरे को मिल गई। मैंने इस x minus one by x को देखा है ना, x minus one by x को देख के मुझे याद आ गई ये वाली इक्वेशन, ठीक है। x minus one by x मेरा ए स्क्वायर था, तो ये क्वांटिटी मेरी कितनी थी, ए स्क्वायर, ठीक है। ये वाली क्वांटिटी मेरी थी ए स्क्वायर, ठीक है। To A left hand side में लिखा हुआ है, ए स्क्वायर यहाँ हो गया और यहाँ पे प्लस वन यो का यो लिख दिया मैंने, ठीक है। टू ए को अगर मैं राइट में लेके आऊंगा तो माइनस टू ए हो जाएगा, है ना। तो a square minus two a plus one equal to zero हो गया। इसको अपन ए माइनस वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ए माइनस वन का होल स्क्वायर जीरो है, तो इसका ये मीनिंग हुआ कि ए की मेरी जो वैल्यू है वो वन हो गई, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई, ठीक है। ए की वैल्यू वन हो गई है, ए की वैल्यू कितनी हो गई, वन, ठीक है। ए की जगह अगर वन रख दें अपन तो इसका मतलब ये हो गया, है ना, ए की वैल्यू अगर मेरी वन हो गई है, ए की वैल्यू वन हो गई है तो वन का square one will be equal to x minus one by x. बहुत ही शानदार। तो x minus one by x मेरा वन हो गया, ठीक है। x minus x मेरा वन हो गया। अब मैं x से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो x is equal to x square minus one, इस x को राइट, यहाँ पे राइट में लेके आऊंगा तो मेरे को मिलेगा x square minus x minus one equal to zero, है ना। X square minus x minus one equal to zero. यहां से x की वैल्यूज निकालें तो minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a का फॉर्मूला लगा के मुझको x की दो वैल्यूज मिलेंगी, ठीक है। यहां से देखिए मेरे को x की दो वैल्यूज मिली। पहली वैल्यू मेरे को मिली one plus root five by two और जो दूसरी वैल्यू मिली है वो मिली है one minus root five by two. आपकी जानकारी के लिए बता दूं मैं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं मैं, ये जो one plus root five by two है ये एक बड़ी खास किस्म की वैल्यू है, इसको गोल्डन रेशियो बोलते हैं मैथमेटिक्स में। Yes, golden ratio, divine ratio. Divine ratio क्यों बोलते हैं, गोल्डन रेशियो क्यों बोलते हैं, इस पे मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए आप ये समझिए कि x की जो दो वैल्यूज आई हैं, one plus one plus root five by two, ये जो वैल्यू है ये वैल्यू पॉजिटिव है, और one minus root five by two ये वैल्यू मेरी नेगेटिव है, है ना। One minus root five by two ये वैल्यू मेरी नेगेटिव है, ठीक है, क्योंकि रूट फाइव जो है वन से बड़ा है, तो ये मेरा नेगेटिव वैल्यू है, ठीक है।
और x की वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती, x की वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती। X की वैल्यू नेगेटिव क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि मेरी ओरिजिनल इक्वेशन को देखिए, मेरी ओरिजिनल इक्वेशन को देख करके मैं ये कह सकता हूं कि मेरी जो लेफ्ट हैंड साइड है, ये वाली लेफ्ट हैंड साइड में दो टर्म्स हैं, है ना, दो टर्म्स हैं, है ना। इन दो टर्म्स में देखिए ये जो वन बाई टू पावर है, one by two power basically square root होता है। क्या होता है? स्क्वायर रूट। और स्क्वायर रूट वाली जो क्वांटिटीज हैं वो नेगेटिव नहीं हुआ करती। तो ये क्वांटिटी मेरी क्या है? नॉन नेगेटिव। ये वाली क्वांटिटी भी क्या है? नॉन नेगेटिव, है ना। तो यहां से अपन बोल सकते हैं कि जो लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड है, ये है नॉन नेगेटिव, है ना, non negative. Hence right hand side must be, hence right hand side, right hand side कितनी है? X के बराबर, है ना। This must also be non negative, must also be non negative, इसको भी नॉन नेगेटिव होना पड़ेगा। इसलिए जो नेगेटिव x मेरा आया है मैंने उसको कैंसल कर दिया। X की वैल्यू जो नेगेटिव आई है वो रिजेक्ट कर दी मैंने, और x की वैल्यू जो पॉजिटिव आई है वो मेरा आंसर होगी, है ना। तो इस, इस प्रॉब्लम में जो x इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है वो है मेरा one plus root five by two. तो आंसर कितना आ गया? आंसर आ गया one plus root five by two. मैं इस one plus root five by two को डिवाइन आंसर कह रहा हूं। क्यों कह रहा हूं डिवाइन आंसर? क्योंकि one plus root five by two इस रेशो को डिवाइन रेशो बोलते हैं, गोल्डन रेशो बोलते हैं। इसके गोल्डन रेशो होने की, डिवाइन रेशो होने की अपनी एक कहानी है, अपनी एक दास्तां है, जो किसी दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा। सो I hope यार ये इक्वेशन अपने को सोल्व करना आ गया होगा और इस सॉल्यूशन की जो ब्यूटी है वो आप महसूस कर पाए होंगे।